स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में और आज हम पढ़ने वाले हैं chapter number twenty natural regions of the world यानी कि प्राकृतिक क्षेत्र दुनिया के। एक जो प्राकृतिक क्षेत्र होता है वो रिफर करता है धरती का वो हिस्सा या वो सरफेस जिस पे कंपैरेटिवली हाई डिग्री होती है यूनिफॉर्मिटी की। हाई डिग्री यूनिफॉर्मिटी की मतलब बहुत ज़्यादा कैसा होता है, वो यूनिफॉर्म एक जैसा होता है उसका स्ट्रक्चर यानी उसकी बनावट, सरफेस के फॉर्म और फिर क्लाइमेट जो उसके अंदर है वो भी, यानी कि आपका जलवायु। तो इसीलिए हर एक जो प्राकृतिक क्षेत्र होता है वो एक जैसा यूनिट होता है, एक जैसा होमोजीनस मतलब एक जैसा यूनिट है, जिसके अंदर जो जलवायु की स्थिति है, मिट्टी है और प्राकृतिक वनस्पतियाँ हैं और जो इंसान की गतिविधियाँ हैं, ये सारी ही चीजें कैसी होती हैं, एक सी होती हैं, यूनिफॉर्म। किसी तरह से आपको स्लाइट यानी थोड़ा सा वेरिएशन वगैरह मिल जाएगा हर एक जलवायु वाले क्षेत्र में। और दो दीज वेरिएशन, ये जो वेरिएशन है ये ज़्यादा प्रोनाउंस किए जाते हैं, कहाँ देखे जाएँगे आपको, जब दो अलग जलवायु वाले क्षेत्र में आप देखेंगे, यानी दो अलग जलवायु वाला क्षेत्र यानी कि ज़्यादा डिफरेंस। एग्जाम्पल जैसे कि पूरा यूनिफॉर्मली हॉट और रेनी कंडीशन जो है मिलता है आपको पूरे साल तक। कहाँ मिलता है ये मौसम? ये मौसम मिलता है इक्वेटर के दोनों ही साइड में। हाउएवर किसी तरीके से इस यूनिफॉर्मिटी के बाद भी, ये समानता होने के बाद भी, हर जगह एक सा होने के बाद भी हॉट एंड रेनी कंडीशन, थोड़े बहुत आपको वेरिएशन यानी कि बदलाव यानी कि भिन्नता मिल जाएगी टेम्परेचर और बारिश के अंदर इक्वेटोरियल रीजन में भी। कह रहा है कि इक्वेटोरियल रीजन में यूनिफॉर्म होता है बारिश और आपका जो है कि हॉट एंड ड्राई, हॉट और रेनी कंडीशन, लेकिन उसमें भी आपको जगह जगह पे थोड़ी बहुत विविधता मिल जाएगी। लेकिन जो कंडीशन है वो क्वाइट बिल्कुल ही डिफरेंट हो जाते हैं किससे, सवाना रीजन से, जहाँ पे ज़्यादा वेरिएशन मिलता है, ज़्यादा आपको अलग मिलता है वहाँ पे तापमान, और वहाँ पे जो है कि मॉडरेट, मॉडरेट मतलब ना ज़्यादा ना कम, मॉडरेट रेनफॉल मिलता है। तो इसीलिए जो दुनिया है, वर्ल्ड है, उसको डिवाइड किया गया है बड़े-बड़े क्षेत्र में, उसके फिजिकल फीचर के हिसाब से, पत्थरों के स्ट्रक्चर के हिसाब से, मिट्टी के हिसाब से, जलवायु के हिसाब से, और जो प्रोडक्ट हैं और इंसान की गतिविधियाँ हैं वो क्या होती हैं, ऐसे में बिल्कुल सामान मिलती हैं। ठीक है, कहाँ पे सामान मिलती है, मतलब एक बड़े-बड़े क्षेत्र में बिल्कुल एक समान रूप से मिलती हैं। तो इसीलिए बड़े-बड़े क्षेत्र में इसको क्या किया गया है, डिवाइड कर दिया गया है। तो ये जो जलवायु के हिसाब से क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण हुआ है प्राकृतिक क्षेत्र का, इसको देखते हैं। जो बेसिक फैक्टर है, जिस बेसिक फैक्टर के ऊपर जो दुनिया को डिवाइड किया गया है बड़े-बड़े प्राकृतिक क्षेत्र में, वो कौन है, जलवायु। जलवायु के हिसाब से क्षेत्र को बांटा गया है।
वर्गीकरण किया गया है। जो जलवायु है प्रभावित करती है मिट्टी को भी, मौसम क्लाइमेट कह सकते हो, तो वेदर एक दिन का होता है, जलवायु काफी लंबे समय का, मौसम का एवरेज होता है। तो ये क्या है, प्रभाव डालती है मिट्टी के ऊपर, पेड़ पौधों के ऊपर, जानवरों के ऊपर और जो वनस्पति है उस क्षेत्र की उसके ऊपर। जो जलवायु है किसी भी क्षेत्र की, उसको वहां की वनस्पति के बाद जो है नाम दिया जाता है कि किस तरह की वनस्पतियां वहां पे हैं। वनस्पति ये डिपेंड करती है न कि सिर्फ और सिर्फ बारिश के ऊपर, बल्कि कि उसका रिश्ता कैसा है टेम्परेचर के साथ, मतलब टेम्परेचर कैसा है और किस तरह का जो है डिस्ट्रीब्यूशन है वहां पे टेम्परेचर का और रेनफॉल का। ऊंची वाली जगहों पे आप जाओगे तो इवेपोरेशन जो है लेस होता है, नीचे वाली जगहों पे इवेपोरेशन ज्यादा होता है लो एल्टीट्यूड वाली जगह पे। इसीलिए कम बारिश चाहिए होती है सब सॉइल को गीला रखने के लिए than in tropical region. Tropical region में क्या है, ज्यादा आपको पानी चाहिए, ज्यादा बारिश चाहिए, और जबकि लेस रेनफॉल चाहिए आपको हाई एल्टीट्यूड्स वगैरह में। एवरी नेचुरल रीजन, हर एक प्राकृतिक क्षेत्र जो होता है वो क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है। किसका कॉम्बिनेशन होता है, क्लाइमेटिक जलवायु के तत्व का, जो कि एक दूसरे से अलग होते हैं, है ना, डिफरेंट फ्रॉम अदर्स। तो सबका अपना जो है तत्व जो है बिल्कुल अलग अलग होगा हर एक प्राकृतिक क्षेत्र का। क्लासिफिकेशन जो है कॉम्बिनेशन का, इन तत्वों का, उसको कहा जाता है क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन, यानी कि जलवायु वर्गीकरण। ईच टाइप, हर एक जो टाइप का होता है वर्गीकरण में, उसके पास कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, यानी कुछ समान विशेषताएं होती हैं। जो जलवायु क्षेत्र है वो इन फैक्टर्स के ऊपर बेस है। निम्नलिखित फैक्टर्स के ऊपर वो क्या क्या है कि जो टेम्परेचर है, प्रेशर है और जो विंड है और जो ह्यूमिडिटी कंडीशन है और उसके हिसाब से जो इंसानों का रिस्पांस है, सो ह्यूमन रिस्पांस अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग तरीके के होंगे। जो भू संरचना है वो भी अलग अलग जलवायु वाले क्षेत्र में अलग अलग होगी। जो आपका जलवायु की स्थिति है वो प्रभावित करेगी किसको, वेदरिंग ऑफ रॉक को, यानी पत्थरों के टूटने फूटने को। तो इसीलिए, और इन्हीं से मिट्टी बननी है, तो इसीलिए मिट्टी भी जो क्या होगी, एक जगह से दूसरे जगह की बिल्कुल भिन्न होगी। जो वनस्पति है और जो वन्य जीव है वो भी एक जगह से दूसरी जगह पे बिल्कुल डिफर करेंगे, क्योंकि दोनों जगह के मौसम बिल्कुल अलग अलग हैं, जलवायु अलग अलग है। जो पानी रन ऑफ करता है नदियों में, झरनों में, वो भी एक दूसरे जगह से, एक दूसरे क्षेत्र से अलग अलग होगा। जो क्रॉपिंग का सीजन होगा, यानी कि कब पेड़ पौधे जो है वो क्रॉप वगैरह लगाया जाए, वो मेथड भी अलग अलग होगा और मौसम भी अलग अलग होंगे अलग अलग जलवायु की स्थिति में।
तो जो ह्यूमन का रिस्पॉन्स है वो दिखाता है एक बहुत बड़ा रिश्ता किसके साथ, क्लाइमेटिक कंडीशन के साथ, यानी जलवायु स्थिति के साथ। और ये जो रिश्ता है क्लाइमेट और इंसान की गतिविधियों के बीच में, ये बहुत ज़्यादा स्ट्राइक करता है उन जगहों पे जहाँ पे प्राथमिक तौर पे केवल खेती हुआ करती है, एनिमल हस्बेंड्री यानी कि जानवरों का पालन पोषण और रियरिंग ब्रीडिंग होती है, और फॉरेस्ट्री यानी कि या तो जंगल वगैरह जहाँ पे ज़्यादा हैं। ये जो गतिविधियाँ हैं ये गवर्न होती हैं किसके द्वारा, डायरेक्टली गवर्न होती हैं, मतलब कंट्रोल में होती हैं, किसके द्वारा प्रभावित होती हैं, क्लाइमेटिक कंडीशन यानी जलवायु स्थिति के द्वारा। फॉर एग्जाम्पल, हर एक जलवायु का जो टाइप होता है वो सुटेबल होता है एक पर्टिकुलर क्रॉप के लिए, यानी एक तरह के फसल के लिए ही केवल जो है वो अच्छा होता है। यानी कि एक फसल जो होता है ना, एक रेंज ऑफ टेम्परेचर को ही झेल सकता है और उसको एक आ, जो है कि सर्टेन निश्चित अमाउंट ऑफ वाटर सप्लाई भी चाहिए अपने बढ़ने के लिए, फलने फूलने के लिए। तो इसीलिए जो बड़ा प्राकृतिक क्षेत्र होता है उसको नाम दिया जाता है या तो जलवायु के हिसाब से या फिर वहां पे कैसी वनस्पतियां हैं, वेजिटेशन है, उसके हिसाब से। तो क्लाइमेट एक क्लासिफिकेशन यानी कि जलवायु के वर्गीकरण के हिसाब से बड़े-बड़े जो प्राकृतिक क्षेत्र हैं दुनिया के वो नीचे दिए गए हैं। पहला है इक्वेटोरियल रीजन। अब ये जो इक्वेटोरियल रीजन है ये फैला हुआ है आपका जीरो से दस डिग्री नॉर्थ और साउथ में, इक्वेटर के दोनों साइड में। और ये कहाँ है? एशिया में, Indonesia, Papua New Guinea, Malaysia और साउदर्न पार्ट ऑफ फिलीपींस। ये देखो जगह के नाम है कि एशिया में ये इक्वेटोरियल रीजन का ये सब पार्ट है, ये सारे एरिया फॉल करते हैं इक्वेटोरियल रीजन में। साउथ अमेरिका में कोस्टल लोलैंड है, कहाँ कहाँ के बीच में? जोएना और ब्राजीलियन हाईलैंड के बीच में, अमेज़न बेसिन और कोस्टल कोलंबिया। अफ्रीका की बात करो तो जायरे बेसिन और Guinea coast in West Africa, ये जगह के नाम है। देखो ये दिया हुआ है, जो कलर्ड पार्ट है उसकी बात कर रहा है। अब यहाँ पे जलवायु की बात करें तो जो जलवायु है इक्वेटोरियल रीजन में वो किस वजह से है, उसकी विशेषता है हैवी रेनफॉल। और यहाँ पे क्या होता है, लगातार जो है टेम्परेचर, तापमान पूरे साल तक काफी ज्यादा हाई रहता है। और ये क्षेत्र कहाँ पे है, टॉरिड बेल्ट के अंदर आता है। और यहाँ पे इक्वेटर के पास होता है तो इसीलिए सूरज की किरणें जो हैं ज्यादातर बिल्कुल आपको इंसिडेंट कैसे दिखेंगी, लार्ज डिग्री पे दिखेंगी, यानी साढ़े छाछठ से नब्बे डिग्री पूरे साल तक, यानी कह सकते हो आपकी बिल्कुल वर्टिकल पड़ती हैं सनरेज, बिल्कुल सीधी किरणें। तो जो दिन और रात होता है वो ज्यादातर कैसा होता है, बिल्कुल इक्वल ड्यूरेशन, यानी बारह-बारह घंटे का।
यहाँ के तापमान की बात करें तो तापमान का जो रेंज है 25 से 30 डिग्री सेल्सियस है पूरे साल तक। जो सुबह होती है बहुत ही खुशनुमा और धूप वाली होती है, फिर टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ने लगता है और दोपहर के बाद पूरे आसमान में बादल छा जाते हैं। उसकी वजह से जो गर्मी है, जो हीट है, वो वापस ज़मीन से वापस एटमॉस्फेयर में नहीं जा पाती और जिसकी वजह से टेम्परेचर जो है ग्राउंड का हाई हो जाता है। रात बिल्कुल ठंडी हुआ करती है और रात को आसमान साफ हो जाता है। बारिश की बात करें तो यहाँ पे जो रेनफॉल है वो कॉन्वेक्शनल टाइप होता है पूरे साल तक और ये जो बारिश है ये 175 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर तक हुआ करती है और ये इसकी वजह से है क्योंकि सीधे किरणें यहाँ पे गिरती हैं और ज़मीन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। रेडिएशन जो है कि वापस जाता है एटमॉस्फेयर में, रेडिएशन एटमॉस्फेयर में भी होता है। तो कुछ माउंटेन्स वगैरह जो हैं जैसे कि इंडोनेशिया है और अफ्रीका है, इनको ओरोग्राफिक या रिलीफ टाइप रेनफॉल मिलता है। ठीक है, रिलीफ का मतलब कैसा होता है? रिलीफ का मतलब होता है ना, ऐसे तो राहत होता है, लेकिन रिलीफ का मतलब GEOGRAPHY में होता है कि वो प्लेसेस जिनका कि हाइट जो है ना बिल्कुल अलग अलग है। तो यहाँ पे आपको यही रिलीफ से कहने का इसका तात्पर्य है कि अलग अलग तरीके से आपको यहाँ पे अलग अलग लैंडफॉर्म है तो अलग अलग तरीके से बारिश होती है। और ओरोग्राफिक रेनफॉल उसको कहते हैं जो कि हवाएँ जो है ना बिल्कुल जो है पर्वतों से टकरा के चढ़ती चली जाती हैं और बारिश होती है, तो उस तरह की बारिश यहाँ पे होती है। जो यहाँ पे तापमान है और बारिश है वो क्या करता है, मॉडिफाई होता है रिलीफ के द्वारा। यानी रिलीफ मतलब अलग अलग लैंडफॉर्म है, कहीं ऊँचे हैं कहीं नीचे हैं, तो उनके द्वारा, यानी डिफरेंसेस इन हाइट्स है ना ऑफ द सरफेस, उसकी वजह से। जैसे कि देखो आप पहाड़ों का नाम भी दे दिया जिसकी बात कर रहे हैं अभी हम, जैसे माउंट किलिमंजारो है, हाईएस्ट पीक है अफ्रीका में, इसके होने के बावजूद ये क्लोज है इक्वेटर के, तब भी ये क्या होता है पूरे साल तक बर्फ से ढका रहता है। ईस्ट अफ्रीका की बात करें तो अपने हाई एलिवेशन की वजह से, यानी बहुत ज्यादा ऊंचाई पे होने की वजह से यहाँ पे लोअर मीन टेम्परेचर और रेनफॉल मिलता है, क्योंकि आपको पता होगा हर एक 165 या 166 मीटर ऊंचाई पे 1 डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है। प्लेन्स यानी मैदानों की बात करें तो टोरेंटियल रेनफॉल ऑकर करता है रेगुलरली 12 बजे नून पे और 3 बजे, और जो रेनफॉल है वो धीरे धीरे उसका अमाउंट डिक्रीज करता जाता है जैसे जैसे इंक्रीज करेगा डिस्टेंस इक्वेटर से। इक्वेटर से जैसे जैसे दूर जाओगे आप वैसे वैसे रेनफॉल का अमाउंट कम होता जाएगा। रेनफॉल बिल्कुल यहाँ पे इक्विनॉक्सेस पे मार्च में और सितंबर में बिल्कुल भारी होती है, ज्यादा होती है मैक्सिमम। मौसम की बात करें तो कोई विंटर या ड्राई सीजन यहाँ पे नहीं होता है, बहुत कम डिफरेंस है टेम्परेचर में, जैसा कि हम लोगों ने कल देखा था कि 25 से 30 डिग्री सेल्सियस का।
तो यहाँ पे हॉट और वेट सीजन पूरे साल तक मिलेगा। बात करें यहाँ पे प्राकृतिक वनस्पतियों की, नेचुरल वेजिटेशन की, तो ये जो इक्वेटोरियल रीजन है यहाँ पे घने जंगल मिलेंगे और वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या सेल्वास से अमेज़न बेसिन में, जिसका नाम है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या सेल्वास अमेज़न बेसिन में। जो यहाँ पे रेन फॉरेस्ट हैं वो पूरा घेरे हुए हैं लो एल्टीट्यूड वाले एरियाज को। लो एल्टीट्यूड मतलब जिसका एलिवेशन कम है जिस सरफेस का, इक्वेटर के आसपास साउथ अमेरिका में और स्पेशली कहाँ पे अमेज़न के जो है लो लैंड्स, सेंट्रल और वेस्ट अफ्रीका के, in the Indo Malay peninsula और न्यू गिनी रीजन, ये सारे जगह जो है घने जंगलों से घिरे हुए हैं। कौन से जंगल? Rain forest, tropical rain forest. तो ये जो जंगल है ये बहुत ही थिक है, लग्जरिएंट है, यानी घने हैं। ये जो ट्रीज है यहाँ पे मिलेंगे, यहाँ चौड़े चौड़े पत्तियों की हैं और एवरग्रीन, एवरग्रीन मतलब पतझड़ नहीं आता कि पत्तियां दरख्तों से सूख जाए और गिर जाए। यहाँ पे जो वनस्पति मिलती है फॉरेस्ट के अंदर वो चार अलग अलग लेयर दिखाती है, emergent layer, canopy, under storey और फॉरेस्ट फ्लोर। जो इमर्जेंट लेयर है ये दिख रहा होगा डायग्राम में बिल्कुल टॉप पे है, ये एज पे मिलती है फॉरेस्ट के। और यहाँ पे जो पेड़ पौधे हैं जैसे कपोक है, पेड़ का नाम है, महागोनी है, और इन पेड़ों की हाइट कितनी होती है, 50 मीटर के लगभग होती है। तो देख सकते हो इमर्जेंट वाले को बिल्कुल टॉप वाले पेड़ पे बताया है। फिर उसके बाद जो है कैनोपी जो है मिलती है, ये कैनोपी दिख रहा होगा, कंटिन्यूअस कैनोपी। तो ये जो कैनोपी है फॉर्म होती है किससे, क्राउन ऑफ ट्रीज से, यानी कि पेड़ ऊपर जो है बिल्कुल क्राउन की तरह, मुकुट की तरह अपना घेरे रहता है और टुगेदर यहाँ पे ब्रांचेस एक दूसरे से बिल्कुल मिली होती हैं और ये ब्लॉक कर देते हैं सूरज की किरणों को और हवाओं को। तो इसके नीचे वाला जो लेयर होता है अंडर स्टोरी, यहाँ पे आपका जो है लाइट ब्लॉक हो गई है। तो पेड़ क्या करते हैं और हैं पेड़ों ने अडॉप्ट कर लिया है, पेड़ के पत्ते बड़े बड़े होते हैं ताकि मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा सनलाइट को एब्जॉर्ब कर सके। और नीचे का जो फ्लोर है उसमें थोड़ी बहुत झाड़ियां वगैरह मिलेंगी और साथ में आपको लतर वाली पेड़ वगैरह मिलेंगे, क्लाइंबर्स जिसको बोलते हैं, है ना, जैसे नेनुआ हुआ, करेला हुआ, उस तरह के क्लाइंबर्स वगैरह मिलेंगे आपको। यहाँ पे जो मेन ट्रीज वगैरह है उसमें इबोनी है, महागोनी है, सिंकोना है, ग्रीन हार्ट है, रोजवुड है और रबर है। तो यहाँ पे ये सब जो है मुख्य रूप से ये ट्रीज, ये पेड़ मिलेंगे आपको। इसके अलावा जो इक्वेटोरियल रीजन है यहाँ पे घने जंगल है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, लंग्स ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है कि ये जो रेन फॉरेस्ट है एक बहुत बड़े मशीन की तरह काम करता है जो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा मात्रा में लेता है और प्रोड्यूस करता है ढेर सारा ऑक्सीजन, इसीलिए इसको दुनिया का लंग कहा जाता है। वन्य जीव की बात करें तो यहाँ पे बहुत तरीके के आपको जानवरों की प्रजातियाँ मिलेंगी। कुछ जानवर जैसे कि स्नेक वगैरह हैं, यहाँ पे पेड़ पे मिलेंगे आपको रेदर देन ग्राउंड। ग्राउंड पे ना मिलके आपको सांप पेड़ पे मिलेगा। और इस तरह के एनिमल को क्या कहते हैं? एर्बोरियल। मतलब ये है कि इन्होंने एडेप्ट कर लिया है पेड़ों पे रहना। अब ये क्यों एडेप्ट कर लिए भाई पेड़ों पे रहना? ऐसा इसलिए क्योंकि ग्राउंड ज्यादातर डार्क रहती है और यहाँ पे रोशनी नहीं पड़ती, तो इसीलिए ये ग्रोथ को फेवर नहीं करती है, जिंदगी के ग्रोथ को। बहुत सारे आपको यहाँ पे लेमर्स मिलेंगे, एप्स मिलेगा, मंकी, रेप्टाइल, और रेप्टाइल में स्नेक है, लिजार्ड है, फ्रॉग, ये सब मिलेंगे। और जो एज है ना फॉरेस्ट का किनारा, वहां पे आपको क्या मिलेगा? एलिफेंट, राइनासोरस भी मिलेंगे। और बर्ड्स की बात करें तो यहाँ पे हॉर्नबिल है, पैरट है, मकाऊ है, ये सब मिलेंगे। और जो भी बर्ड्स वगैरह मिलेंगे ना, वो ज्यादातर कैसी हैं? ब्राइट कलर की हैं। बात करें ह्यूमन एडेप्टेशन की, तो इक्वेटोरियल रीजन में जो प्राचीन लोग हैं वो प्रैक्टिस करते हैं हंटिंग और ग्रेदिंग, ठीक है। और वेयर एज जो एडवांस वन है वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं। शिफ्टिंग मतलब एक जगह कल्टीवेट किया फिर दूसरी जगह, वही आग लगा कर करना। और जब वो क्लियर करते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन, तो क्रॉप वगैरह कौन से उगाते हैं? Tapioca, yam, bananas, groundnut, maize, ये सब जो है फसल उगाते हैं। तो बहुत सारा जो प्लांटेशन है वो इस्टेब्लिश किया गया है इक्वेटोरियल रीजन में, specially Java, Sumatra, Malaysia, West Africa और सेंट्रल अमेरिका में। जो सबसे ज्यादा आउटस्टैंडिंग है इन प्लांटेशन में से, वो आउटस्टैंडिंग कौन है? रबर है और कोकोआ है। मलेशिया और इंडोनेशिया जो है लीडिंग प्रोड्यूसर हैं नेचुरल प्राकृतिक रबर के पूरी दुनिया के अंदर, और more than a third world production ये करते हैं अकेले। कोकोआ जो है ज़्यादा एक्सटेंसिवली कल्टीवेट किया जाता है कहाँ पे? वेस्ट अफ्रीका में, घाना में, नाइजीरिया में, बीइंग द इम्पोर्टेंट प्रोड्यूसर. और ये जो है इम्पोर्टेंट प्रोड्यूसर्स हैं ये वेस्ट अफ्रीका, घाना और नाइजीरिया किसके? कोकोआ के। दूसरे जो यहाँ पे फसलें उगाई जाती हैं, क्रॉप्स हैं इक्वेटोरियल रीजन में, उनमें बनाना भी है, कोकोनट भी है, कॉफी है, सिंकोना है, sugar, spices, sago, tea, tobacco और पाइनएप्पल्स। नेक्स्ट है आपका ट्रॉपिकल ग्रासलैंड। अब ये जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है इसको सवाना भी कहा जाता है, और ये लोकेटेड है कहाँ पे? सेमी एरिड यानी कि हाफ सूखे to semi humid climate region तक, सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल लैटिट्यूड पे। ये रफली लाई करता है इक्वेटर, वो आ, आपका सेवन डिग्री से लेके बीस डिग्री नॉर्थ और साउथ में इक्वेटर के, यानी दोनों साइड में। एरिया की बात करें तो सवाना जो है कि one savanna of one sort और अनदर कवर करता है almost half of the surface of Africa. Africa का जो है आधा सरफेस जो है ये कवर करता है, लगभग पाँच मिलियन स्क्वायर मील का एरिया ये कवर करता है।
और जनरली देखो तो आप ये जो है सेंट्रल अफ्रीका को कवर करता है और लार्ज एरिया ऑस्ट्रेलिया का, साउथ अमेरिका का और सेंट्रल अमेरिका का कवर करता है। साउथ अमेरिका में दो अलग अलग रीजन है सवाना के, नॉर्थ और साउथ है। इक्वेटर के दोनों तरफ, एक का नाम है लैलेनोस और दूसरा है Orinoco basin and the Campos of the Brazilian highland. Africa में जो इस ट्रॉपिकल ग्रासलैंड के अंडर आता है वो सूडान है, सेनेगल है, चैड है, कैमरून है, घाना, जुइना, Guinea, Mali, Niger, Togo, Kenya, Tanzania, Angola, Uganda, Zaire, Zambia, Zimbabwe, Malawi और मोजाम्बिक। ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया में नॉर्दर्न टेरिटरी और क्वींसलैंड ये आता है। अब यहाँ पे जो तापमान है, तो यहाँ पे जो तापमान है यहाँ पे कैसा है, हॉट और वेट समर है और कूल ड्राई विंटर्स हैं, ठीक है। यानी कि जो समर्स है वो वेट हैं और हॉट हैं, और साथ ही साथ जो विंटर्स हैं वो सूखे और कैसे हैं, ठंडे हैं। और ये रीजन जो है ट्रॉपिक्स के अंदर आता है, तो यहाँ पे ग्रेट हीट मिलता है समर में, तेरह चौदह घंटे का सनशाइन मिलेगा और बहुत ह्यूमिडिटी जो है कम होती है, है ना, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी यहाँ पे समर में। एवरेज मंथली टेम्परेचर जो है ड्राई सीजन यानी गर्मियों की बात कर रहा बाईस से सैंतीस डिग्री तक जाती है, और जो हाईएस्ट टेम्परेचर है वो कॉन्साइड नहीं करता है पीरियड ऑफ हाईएस्ट सन के साथ, लेकिन ऑकर करता है just onset of the rainy season. अब देखो जब यहाँ पे आ, सूरज जब आ, रहता है ना तो मतलब हाईएस्ट पे रहता है, तो उस टाइम जो है गर्मी बहुत ज़्यादा नहीं पड़ती, लेकिन गर्मी का जो हाईएस्ट टेम्परेचर है थर्टी सेवन की जो बात कर रहा है वो कब पड़ता है, just before onset of rainy season, यानी बारिश के आने से पहले का के मौसम में जो तापमान होती है वो बिल्कुल हाईएस्ट होती है। तो हॉटेस्ट मंथ इसीलिए सूडान में कहाँ होता है, सूडान में कब होता है, अप्रैल और मई का महीना होता है, and October in Salisbury Australia, और ऑस्ट्रेलिया में अक्टूबर, यानी ये बारिश से पहले वाले मौसम है तो ये हाईएस्ट टेम्परेचर पे होते हैं। तेरह चौदह घंटे के दिन पे भी उतने टेम्परेचर नहीं होते हैं जो टेम्परेचर पहुँचता है कहाँ, बारिश से पहले। देयर ऑकर्स अ डिस्टिंक्ट, यहाँ पे आपको एक ड्रॉप देखने को मिलेगा टेम्परेचर में, यानी एक घटाव देखने को मिलेगा बारिश के मौसमों में, क्योंकि यहाँ पे होता क्या है ना कि वो पूरा जो है आसमान जो है कि ओवरकास्ट हो जाता है और एंड कूलर एटमॉस्फेयर है हो जाता है। अब कैसे होता है वो देखो, जो दिन होते हैं यहाँ पे बिल्कुल गर्म होते हैं और during the hot season noon temperature जो है अड़तीस डिग्री सेल्सियस तक चला जा रहा है और ज़्यादातर होता है। लेकिन किसी तरह होता क्या है कि नाइट फॉल कर जाती है, यानी कि नाइट का टेम्परेचर कम हो जाता है, जो आसमान है बिल्कुल साफ हो जाता है और इसकी वजह से जो दिन भर की जो रेडिएशन से हीटिंग हुई है ना वो एटमॉस्फेयर में वापस चली जाती है और रात का टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस तक नीचे आ जाता है। तो इसकी वजह से आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक ड्रॉप देखने को मिल रहा है टेम्परेचर में, है ना।
इसके बाद बारिश की बात करें तो जो सालाना बारिश है यहाँ पे वो कम होती है ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट से, और लेंथ जो है वेट और ड्राई सीजन का वो भी अलग अलग एरिया में अलग अलग पीरियड का होता है, यानी कि जो है डिफर करता है। मौसम की बात करें तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हॉट और रेनी सीजन मई में शुरू होता है और ये सितंबर तक रहता है, और बाकी साल जो है ठंडा और बाकी साल ठंडे पड़ता है और ठंडा कैसा है, ड्राई है। साउदर्न हेमिस्फीयर में रेनी सीजन कहाँ आता है, अक्टूबर से लेके मार्च तक आता है। तो नॉर्दर्न और साउदर्न में अलग अलग टाइम पे है। अब बात करें नेचुरल वेजिटेशन की, यानी कि प्राकृतिक वनस्पतियां, तो ये जो सवाना का जो लैंडस्केप है इसकी विशेषता ये है कि यहाँ पे टॉल ग्रासेस मिलेंगी और छोटी ग्रासेस, लंबी और छोटी ग्रासेस मिलेंगी। ग्रास यहाँ पे जो है कोर्स है और ये ग्रो करता है अप टू हाइट ऑफ तीन से छह मीटर फीट एट मैच्योरिटी, यानी कि बढ़ने के बाद कितना, तीन से छह मीटर, तीन से छह फीट है ना, कि इंसान चाहे तो आसानी से छुप जाए। और इसके जो है कि लंबे लंबे रूट होते हैं जो कि नीचे तक गए रहते हैं इन सर्च ऑफ वाटर, यानी ये जो घास उग रहे हैं ना तीन से छह फीट वाले, इनके जड़ें जो है नीचे तक रहती हैं, अंदर तक रहती हैं। जब बारिश का मौसम आता है तो ग्रास अपीयर करती है और जो है वेल नरिश होती है, अच्छे से पालन पोषण रहता है उसका बारिश की वजह से, और ये डॉर्मेंट रहती है एक लंबे समय तक रेनलेस पीरियड में और अपीयर करती है फिर अगले रेनी सीजन में। यानी कि जो घास वगैरह है ना, जब रेनी सीजन आता है, बारिश आता है, तो ये बिल्कुल बढ़ती है, डॉर बढ़ती है, आगे बढ़ती है। डॉर्मेंट मतलब स्लीपिंग स्टेज में रहती है जब बारिश नहीं होती है तो। फिर बारिश आएगी, अगली बारिश आएगी तो फिर से जो है पूरा लहलहाता है। Between the tall grasses scattered जो है फैले हुए आपको क्या मिलेंगे, शॉर्ट ट्रीज मिलेंगे और छोटी मोटी झाड़ियां भी मिलेंगी। रेनफॉल जैसे आता है तो यहाँ पे जो है कि as the rainfall becomes scarce, rainfall जब कम हो जाता है डिजर्ट की तरफ, तो सवाना जो है यहाँ पे मर्ज हो जाता है किसमें, थॉर्नी स्क्रब वगैरह में, यानी कि नुकीले वाले जो है कि पेड़ वगैरह, पौधे वगैरह। जो ट्रीज वगैरह है यहाँ पे डेसिडियस ट्रीज हैं जो अपनी पत्तियां वगैरह जो है झाड़ देते हैं ठंडा रहने के लिए ड्राई सीजन में, ताकि ढेर सारा लॉस ऑफ वाटर ना हो, है ना। जितना ज़्यादा पत्तियां होंगी उतनी ज़्यादा ट्रांसपिरेशन होगा, उतना ज़्यादा लॉस ऑफ वाटर होगा। तो पेड़ क्या करते हैं, अपने पत्तियों को झाड़ देते हैं। सम ऑफ द ट्रीज, कुछ ट्रीज कैसे हैं, जैसे कि बाओबाब्स है और बॉटल ट्रीज हैं, इनके जो है चौड़े चौड़े ट्रंक होते हैं और इसमें क्या होता है, वाटर स्टोरिंग डिवाइसेस है एक तरह से, ताकि क्या हो, ये वाटर स्टोर करके रख लेते हैं और जिसकी वजह से ये मरते नहीं है, मतलब ख़त्म नहीं होते हैं, ड्राई सीजन में सर्वाइव करते हैं ये पेड़ पौधे।
इंसानों का एडेप्टेशन की बात करें तो ह्यूमन एडेप्टेशन में सवाना को कहा जाता है नेचुरल कैटल कंट्री, प्राकृतिक कैटल यही जानवरों को पालने पोसने वाला कंट्री, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे यहाँ के लोग जो है ना ज्यादातर हार्डमैन है और पेस्ट्रोलेस, पेस्ट्रो हाँ पेस्टोरलिस्ट है, मतलब कि वही चरवाहा है ज्यादातर, है ना। ये क्या करते हैं, लार्ज नंबर ऑफ कैटल रखते हैं, जिसको ये क्या करते हैं, फीड करते हैं किसके ऊपर, टाल ग्रासेस के ऊपर और झाड़ियों वगैरह के ऊपर, और ये जानवर इनको क्या देते हैं, मिल्क और मीट देते हैं, दूध और मांस की प्राप्ति होती है इन जानवरों से पाल पोस के। जो क्वीनलैंड है ऑस्ट्रेलिया में, वो सबसे बड़ा कैटल प्रोड्यूसिंग स्टेट है आपका। कैटल रैंचिंग जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी है, यानी कि इसी से ये लोग यहाँ पे अपना इकोनॉमी चलाते हैं, है ना। कहाँ पे, कैंपोज में, अलालानोस ग्राउसलैंड में, साउथ अमेरिका में। जो सवाना है यहाँ पे बहुत बड़ा पोटेंशियल है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है किसके लिए, प्लांटेशन एग्रीकल्चर के लिए, जैसे कि कॉटन है, केन शुगर है, कॉफ़ी है, ऑयल पाम है, ग्राउंड नट है, ट्रॉपिकल फ्रूट है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि 30 इंचेस जो है यहाँ पे एनुअल रेनफॉल हो जाता है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ती है, सीवियर कोल्ड नहीं होता है। पश्चिम अफ्रीका की बात करें तो यहाँ पे जो मेन क्रॉप उगाए जाते हैं फसल, वो ग्राउंड नट है, ऑयल है, पाम है और कोकोआ है, और बहुत जो है लार्ज प्लांटेशन होता है शुगर केन का, कॉटन का और टोबैको का। ट्रॉपिकल डिजर्ट की बात करें तो 15 से 30 डिग्री नॉर्थ और साउथ लैटिट्यूड में ये मिलेगा आपको, और ये जो है ट्रॉपिकल डिजर्ट है, और इसको जो है इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो है आ, ये लैटिट्यूड जोन जो मोस्टली कहाँ पे फॉल करता है, ट्रॉपिकल जोन के अंदर फॉर्म फॉल करता है, और ये पश्चिम साइड में है लैंड मास के। ये कहाँ है, ये जो लैंड मास है उसके पश्चिम साइड में लाई करता है, 15 से 30 डिग्री नॉर्थ में भी साउथ में भी। अब इसमें देखो जगह कौन कौन से हैं, सहारा डिजर्ट है, लार्जेस्ट डिजर्ट है जो कि वर्ल्ड का, नॉर्थ अफ्रीका में लाई करता है। कालाहारी डिजर्ट है साउथ वेस्ट अफ्रीका का, और नामिब डिजर्ट है नेमीबिया और साउथ वेस्ट एंगोला। एशिया में अरेबियन डिजर्ट है और थार डिजर्ट है। नॉर्थ अमेरिका में डिजर्ट फैला हुआ है कहाँ से, मैक्सिको से लेके यूएसए तक, और इसको कहा जाता है अलग अलग नाम से बुलाया जाता है। मोहाव है, सोनोरन है, कैलिफोर्नियन है और मैक्सिकन डिजर्ट। साउथ अमेरिका में अटाकामा डिजर्ट है, driest of all desert lies along the Pacific coast, Pacific तट के पास में सबसे सूखा डिजर्ट है साउथ अफ्रीका का, कौन सा, अटाकामा, साउथ अमेरिका का सॉरी। ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट ऑस्ट्रेलियन डिजर्ट। तो ये सारा हिस्सा कहाँ है, ये आपका सारा का सारा हिस्सा आपका ट्रॉपिकल डिजर्ट वाला क्षेत्र है। यहाँ पे जो क्लाइमेट है इसकी विशेषता ये है कि ये ऑफशोर है, है ना, by offshore dry trade wind, और ये जो है ओरिजिनेट होती हैं कहाँ से, हाई प्रेशर बेल्ट से ओरिजिनेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे विशेषता ये है कि ये यहाँ पे क्या है, ऑफशोर ड्राई ट्रेड विंड्स हैं, ये ओरिजिनेट होती हैं कहाँ से, हाई प्रेशर बेल्ट से। तो जो ट्रॉपिकल डिजर्ट है इसीलिए इनके पास जो है हॉट समर्स होते हैं, गर्मियाँ बिल्कुल गर्म होती हैं और कूल विंटर्स होते हैं। वर्ल्ड का हाईएस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाता है इन एरियाज में, डिजर्ट वाली एरियाज में। तापमान की बात करें तो जो तापमान होता है वो रेंज करता है 30 से लेके 45 डिग्री सेल्सियस तक, और कहीं कहीं पे आप देखोगे मैक्सिमम टेम्परेचर 58 डिग्री सेल्सियस, यानी कि सिल्वर पेपर पे आप अंडा रख दो, रोटी रख दो, बन जाएगा आधे घंटे में, 10 मिनट में। यहाँ पे जो टेम्परेचर है ना वो बिल्कुल 58 डिग्री तक पहुँच जाता है पीक समर में, बिल्कुल, है ना, उरूज पे। हॉटेस्ट मंथ जो है वहाँ उसका मेन टेम्परेचर है 30 डिग्री सेल्सियस। जो ज़मीन है हीट कर जाती है बहुत तेजी के साथ, और यहाँ पे वनस्पति वगैरह है नहीं, तो यहाँ पे इसीलिए टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, है ना। जो जाड़ा है, विंटर है, वहाँ पे टेम्परेचर कभी-कभी 20 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाती है, और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि रात में फ्रोस्ट यानी जमने लगता है, फ्रोस्ट एट नाइट, है ना। फ्रोस्ट कैसा होता है, फ्रोस्ट है, मिस्ट है, और उसके अलावा और क्या होता है आपका, फॉग है, तो ये सब वही कैटेगरी है। तो फ्रॉस्ट में देखने को मिलेगा। ये जमने वाला मतलब फ्रीजिंग वाला फ्रोस्ट नहीं है, मतलब वाटर ड्रॉपलेट वगैरह आपको जो है कि सस्पेंडेड दिखाई देंगे। रेनफॉल की बात करें तो फ्यू एरियाज जो डिजर्ट के अंदर हैं वहाँ पे ऐसे हैं जहाँ पे कि बारिश वगैरह बिल्कुल होती ही नहीं है। जनरली जो हॉट डिजर्ट होते हैं वहाँ पे 25 सेंटीमीटर से भी कम रेनफॉल होती है पूरे साल। तो ये डिजर्ट वगैरह लोकेटेड हैं पश्चिमी किनारे पे कॉन्टिनेंट के, तो ट्रेड विंड जो है ब्लो करता है रीजन में और यहाँ पे शेड करता है अपना मॉइस्चर वगैरह ईस्टर्न मार्जिन में कॉन्टिनेंट के, और ये सूखा हो जाता है इस टाइम में अपना शेड करके सारा मॉइस्चर। तो विंड्स यहाँ से पहुँचती हैं वेस्टर्न यानी पश्चिमी दिशा में। कोल्ड ओशियन करंट वगैरह मदद करता है डेजर्ट के फॉर्मेशन में, as they do not cause, क्योंकि ऐसा ही में क्या होता है ना, ये जो कोल्ड ओशियन करंट है ना, किसी भी तरीके का बारिश वगैरह, रेन, मिस्ट, फॉग वगैरह नहीं करता है और लोअर करता है टेम्परेचर। तो इसीलिए होता क्या है, यहाँ पे जो एरिया है बिल्कुल सूखा का सूखा रह जाता है, यानी ये प्रमोट करता है किसको, रेगिस्तान को, डिजर्ट को।
मौसम की बात करें तो यहाँ पे अंदर में दो ही सीजन मिलेंगे, विंटर और समर मिलेगा। कोस्टल एरिया तटीय इलाके में थोड़ा बहुत बारिश आपको देखने को मिल सकता है समर और विंटर के बीच में। बाकी सारी जगह कैसे मिलेंगे? दो ही मौसम, विंटर और समर। यहाँ पे हॉट ड्राई विंड जैसे कि जिसका नाम है मिस्त्रल, बोरा और सिरोको, ये सब जो है कि एक खुशनुमा मौसम लेके आते हैं और ये प्रभावित करते हैं कभी-कभी मौसमों को भी। प्राकृतिक वो वनस्पतियों की बात करें तो यहाँ पे रेनफॉल बिल्कुल कम मिलता है और सूखी ट्रेड विंड चलती है तो यहाँ पे कोई वनस्पति वगैरह उग नहीं पाती है। कहीं कहीं पे आपको जो है कि वही नुकीलीदार झाड़ियाँ वगैरह मिलेंगी, कैक्टस मिलेगा, प्रिकली पियर वगैरह मिलेगा। पेड़ पौधे जो यहाँ पे अडेप्ट करते हैं यहाँ के सूखे कंडीशन को, उसको कहते हैं जीरोफाइटिक प्लांट। और ये जीरोफाइटिक प्लांट ज़्यादातर कैसे होते हैं? पत, बिना पत्तियों के होते हैं, अपने तनों के अंदर ये पानी स्टोर करके रखते हैं। कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जिनका लेदरी पत्ता होता है और दूसरों का ज़्यादातर का कैसा होता है, नुकीला होता है और कुछ के पास जो है रिपंजेंट स्मेल भी होती है। और ये रिपग्नेंट स्मेल का मतलब बिल्कुल सड़ी सी बदबू आती है, जिसके वजह से कि एनिमल इसको ग्रेज नहीं करते, चरते नहीं हैं। इसके अलावा नुकीली कैक्टस वगैरह जो है कांटेदार, ये ज़्यादातर आपको देखने को मिल जाएगी टिपिकल डिजर्ट में प्लेक प्लांट के तौर पे। पानी के आसपास आपको कभी वो भी मिल सकता है, क्या डेट वगैरह भी मिल सकता है, यानी खजूर का पेड़। वन्य जीव की बात करें तो हार्श इन्वायरमेंट में भी आपको क्या मिल सकता है? छिपकली मिल सकती है, गिलहरी मिल सकती है, सांप मिलेगा, चूहा है, फॉक्सेस और माइस वगैरह मिलेंगे। और ये हीट से बचने के लिए, गर्मी से बचने के लिए बोरो करके बड़े-बड़े अंदर ग्राउंड के अंदर छुप जाते हैं और कुछ एनिमल वगैरह वांडर करते हैं डिजर्ट के अंदर, लेकिन ये रहते किनारे के पे ही हैं, जैसे जैकॉल है, फॉक्सेस है, हाइना है, एंटीलोप है। और लोग क्या करते हैं, ट्रैवल करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, कैमल का इस्तेमाल करते हैं। इंसानों के एडेप्टेशन, तो ह्यूमन एडेप्टेशन की बात करें तो इस तरह के जो है कि हार्श क्लाइमेट में जो कि रहने के योग्य नहीं है, इनहेबिटेंट जो है बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे जो रहने वाले हैं उनको बहुत जद्दोजहद करनी पड़ती है, मुश्किल का सामना करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे एक तो जो है कि पानी नहीं है, फूड नहीं है और दूसरा जो है कोई चारा नहीं है यहाँ पे जीने का, लिवलीहुड का कुछ नहीं मिलता। तो कुछ इनहेबिटेंट जो है यहाँ पे प्राचीन कबीले वगैरह से हैं, जैसे कि बुशमैन है कालाहारी के, बिंदिबू हैं ऑस्ट्रेलिया के, ये जो है बंजारे हैं और एक जगह से दूसरी जगह फिरते हैं खाने की तलाश में।
फसल की बात करें तो फसल वगैरह यहाँ पे नहीं उगाई जा सकती है क्योंकि यहाँ पे कोई पानी वगैरह का स्रोत नहीं है डिजर्ट में। और पानी चाहिए होता है जो इरिगेशन के लिए, वो मिलेगा कहाँ से? रिवर से, डैम से, या फिर ओएसिस यानी कि छोटा सा तालाब जैसा ही होता है रेगिस्तान में, उसको ओएसिस बोलते हैं, या फिर किसी नेटवर्क से मिलेगा कैनाल वगैरह के। तो यहाँ पे जो लाइफ गिविंग वो, वो पानी है वो बस है नई नील नदी है इजिप्ट में, जो अलाउ कर दी है इजिप्ट के लोगों को कि ढेर सारा नंबर ऑफ क्रॉप वगैरह वो उगा सकें। तो उसकी वजह से, नील नदी की वजह से ये कल्टीवेट करते हैं चावल और कॉटन समर में, और फिर उसके बाद फॉलोड बाय वीट है, बार्ली, बीन्स और दूसरे जो है छोटे मोटे क्रॉप ये उगाते हैं जाड़े के अंदर। माइनर मतलब छोटा। रेगिस्तान के अंदर जहाँ पे ओएसिस होता है, अंडरग्राउंड वाटर वहाँ पे पहुँचता है सरफेस तक, और वो फिर जो है कुएँ से निकाल लिया जाता है कैमल्स के द्वारा या मूल्स के द्वारा। पानी यहाँ पे वो फील्ड के अंदर जो है इरिगेशन चैनल के थ्रू डाला जाता है। इसके अलावा यहाँ पे खजूर वगैरह है, डेट पाम है और दूसरे तरह के क्रॉप वगैरह कल्टीवेट किए जाते हैं ओएसिस के आसपास। उनमें कौन है? बार्ले है, केन है, कॉटन है, वीट है, शुगर है, फ्रूट है और कुछ वेजिटेबल्स हैं। बात करते हैं ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट की। अब ये जो ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट है ये कहाँ मिलेगा आपको? साउदर्न एशिया में मिलेगा with onshore wet monsoon in summer. Onshore monsoon summer में मिलेगा और ऑफशोर ड्राई मानसून मिलेगा कहाँ पे? जाड़े के मौसम में। ये tropical marine type of climate जो है एक्सपीरियंस किया जाता है आ, पूर्वी तट पे यानी ईस्टर्न कोस्ट पे ट्रॉपिकल लैंड के, और यहाँ पे जो है ना लगातार स्टीडी रेनफॉल मिलता है from trade wind all the time, है ना, बारिश होती रहती है, इसीलिए इसका नाम ही है tropical monsoon type climate. Area कौन कौन से इसमें फॉल करते हैं? India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Myanmar, southern China, Cambodia, Laos, Thailand, Vietnam, island of Hainan, Taiwan और फिलीपींस। ऑस्ट्रेलिया के कौन कौन से हैं? नॉर्थ टिप ऑफ ऑस्ट्रेलिया है। ट्रॉपिकल मेराइन टाइप में कौन कौन है? ये ट्रॉपिकल मानसून टाइप था, मालूम है ना, ऑफशोर ऑनशोर दो तरीके का है ना, तो ट्रॉपिकल मानसून टाइप वाले में और अब ट्रॉपिकल मेराइन टॉप टाइप वाले में। अफ्रीका का जो पार्ट है जैसे कि साउथ ईस्ट अफ्रीका है और मेडागास्कर है, और सेंट्रल अमेरिका की बात करें तो जमाइका है, बेलाइज है, होंडुरास है और निकारागुआ है। साउथ अमेरिका में कौन है? ईस्टर्न ब्राजील है, और ऑस्ट्रेलिया में पार्ट है ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया।
तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे दे रहा है ट्रॉपिकल मानसून टाइप है एक और ट्रॉपिकल मैरिन टाइप है। तो ट्रॉपिकल मानसून टाइप के लिए कह रहा था यहाँ पे कि यहाँ पे ऑन ऑन शोर जो है समर है और ऑफ़ शोर ड्राई मानसून मिलेगा और ट्रॉपिकल मैराइन वाले में क्या होता है, लगातार बारिश होती है। तो दो अलग अलग तरीके के क्लाइमेट हैं यहाँ पे अलग तरह के। तो ट्रॉपिकल मानसून टाइप वाला जो क्लाइमेट है उसको रिगार्ड किया जाता है सब रीजन किसका, ट्रॉपिकल का, और and of sub tropical humid और ड्राई क्लाइमेटिक रीजन। ठीक है, तो यहाँ पे बारिश नहीं हो रही है, ये बारिश किसमें होगी, मैराइन टाइप वाले में होगी। यहाँ पे हो क्या रहा है, इट हैज हॉट समर्स, गर्मियाँ बिल्कुल गर्म होती हैं, गर्मी का मौसम बिल्कुल हॉट होता है और ठंड और विंटर्स में ठंड पड़ती है, है ना, एक डिस्टिंक्ट अलग तरह का रेनी सीजन मिलेगा। और जो areas marine type of climate में है तो वहाँ पे ऑन शोर ट्रेड विंड प्रभावित करती है मौसम को और पूरे साल तक जो है क्या होता है, इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड, यानी कि बरोबर बारिश होती रहती है, डिस्ट्रीब्यूटेड रेनफॉल मिलता है। तापमान की बात करें हम लोग तो यहाँ पे जो तापमान है समर में टेम्परेचर जो है वेरी करता है 27 से तीस डिग्री सेल्सियस, बहुत ही कम है वेरिएशन, है ना, बस तीन डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस है। और कोस्टल एरियाज में, और 35 से 38 डिग्री सेल्सियस अंदर के इलाके में मिलेगा, यानी जो तटीय इलाका है वहां पे टेम्परेचर कम मिल रहा है और जो अंदर का इलाका है, लैंड एरिया का इलाका है, वहां पे 35 से 38 डिग्री सेल्सियस अंदर में मिल रहा है तापमान। और जो यहाँ पे विंटर है वहाँ विंटर का तापमान 5 से 18 डिग्री सेल्सियस रहता है और अंदर में 22 से 25 डिग्री सेल्सियस रहता है, यानी तटीय इलाके की बात कर रहा है वहाँ पे ठंडा ज़्यादा है और इंटीरियर में अंदर में 22 से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान रह रहा है, सॉरी अंदर में तापमान 5 से 18 है और यहाँ तटीय इलाके में कोस्टल एरियाज की बात कह रहा है कि बाहर में है कि तटीय इलाके में टेम्परेचर 5 से 18 डिग्री सेल्सियस रहता है। There are, क्योंकि अब देखो यहाँ पे ये अंडरस्टूड भी है कि जो कोस्टल एरियाज है, तटीय इलाका है, यहाँ पे मौसम ज़्यादा वेरी नहीं करेगा, है ना, तो इसीलिए 22 से 25 है वहाँ। यहाँ पे साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस वगैरह मिलेंगे और मानसून हमेशा जो है कि रेगुलर नहीं रहता है। जो मानसून है वो डिपेंड करता है बारिश के के ऊपर इंस्टेड ऑफ टेम्परेचर। मानसून किसके ऊपर डिपेंड करता है? बारिश के ऊपर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे नहीं। At the end of monsoon, monsoon जब एंड करता है तो सीजनल विंड वगैरह जो है शुरू कर देते हैं विड्रॉ होना, और यहाँ पे जो है कि अक्सर इसकी वजह से क्या आता है, वायलेंट स्टॉर्म वगैरह, आंधियां वगैरह, तूफान आता है। बारिश की बात करें तो गर्मी में जो रेन होता है, गर्मी के मौसम में जो बारिश होती है, उसकी वजह से एक रिफ्रेशिंग अंतर मिलेगा आपको ड्राई कंडीशन जो है कि विंटर में मिलता है, from the dry condition winter एक रिफ्रेशिंग अंतर मिलता है आपको। किससे? ड्राई कंडीशन जो विंटर में होता है ना, उससे एक अलग अंतर मिलेगा। यहाँ पे जो ट्रेड विंड है जाड़े के मौसम में वो ऑफशोर विंड होता है, है ना, वो यानी ऑफशोर ब्लो करता है। ये ब्लो करता है जमीन से कहाँ? समंदर की तरफ, तो इसको ऑफशोर बोलते हैं। ऑनशोर का मतलब समंदर से जमीन की तरफ। हिंदुस्तान के अंदर हिमालयन बैरियर की वजह से ये मूव कर जाता है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, है ना, बैरियर, ये हवाएं आती हैं लेकिन हिमालयन बैरियर की वजह से मूव कर जाती हैं। ये क्या करते हैं, मॉइस्चर लेके जाते हैं पूरा बे ऑफ बंगाल से और बारिश लेके आते हैं कहाँ पे, कोरोमंडल कोस्ट पे। बहुत सारे दूसरे भी फैक्टर हैं, जैसे कि साइक्लोन आता है विंटर में, ये क्या करता है, ये साइक्लोन भी प्रभावित करता है बारिश को। और जो रेनफॉल है यहाँ पे इसीलिए यूनिफॉर्म नहीं रहती है, है ना, एक बराबर नहीं रहती है कि हाँ होती रहेगी। एनुअल अमाउंट जो रेनफॉल का है वो वेरी करता है 75 से लेकर 200 सेंटीमीटर तक, यानी अच्छी खासी बारिश हो रही है यहाँ पे। चेरापूंजी जो कि मेघालय में है, यहाँ पे 1200 सेंटीमीटर रेनफॉल होता है, बहुत ज्यादा है। और जो मैसरनाम है जहाँ पे की चेरापूंजी के पास है, वहाँ पे हैवीएस्ट रेन पूरी दुनिया का रिकॉर्ड किया गया है। और जो एरिया है tropical marine type of climate का, वहाँ रेनफॉल किसकी वजह से होता है, ट्रेड विंड की वजह से होता है और इंटेंस हीटिंग की वजह से भी होता है जो दिन भर में होती रहती है गर्मी के मौसम में। इंटेंस हीट का मतलब क्या है कि इंटेंस हीट से बहुत ज़्यादा वो होगा, इवेपोरेशन होगा और फिर बाद में क्या होगा, बारिश होगी। जब कंडेंस करेगा, काफ़ी ज़्यादा हाइट पे पहुंचेगा तो ऑटोमेटिकली जो वेपर्स हैं उसका टेम्परेचर डाउन होगा। सीजन की बात करें तो रीजन जैसे कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट है जहाँ पे कि ट्रू ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट मिलता है, यहाँ पे तीन सीजन मिलेंगे। हॉट और ड्राई सीजन मिलेगा मार्च से मई तक, यही जो अपना मिलता है गर्मी का। रेनी सीजन मिलेगा जून से सितंबर तक जो अभी आएगा, और कूल ड्राई सीजन मिलता है अक्टूबर से फरवरी तक जो अभी चल रहा है। मेन कारण जो यहाँ पे सीजनल क्लाइमेट का ये है कि यहाँ पे अलग-अलग तरीके से हीटिंग होती है जमीन की और सी की। समंदर अलग तरीके से हीट हो रहा है, जमीन अलग। एरिया जहाँ पे tropical marine type of climate है, यहाँ पे दो मेन सीजन खाली मिलेंगे, वेट सीजन मिलेगा और ड्राई सीजन मिलेगा। जो वेटेस्ट मंथ होता है वो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल होता है और यहाँ पे कोई ऐसा मंथ नहीं होता है विदाउट रेनफॉल, यानी कि हर एक मौसम में क्या होगा, बारिश होगी ही हर महीने में।
प्राकृतिक वनस्पति की बात करें तो ये रीजन कैरेक्टराइज किया गया है, बहुत सारा वैरायटी मिलता है, वेजिटेशन बहुत अलग तरीके का मिलता है, बहुत सारे आपको आइलैंड मिलेंगे, तटीय इलाका मिलेगा जहाँ पे ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट आपको मिलेगा। एवरग्रीन मतलब हमेशा हरे भरे। और ये जो वनस्पति है ये बिल्कुल मार्जिनली डिफर करती है इक्वेटोरियल वाले रेन फॉरेस्ट वेजिटेशन से। जो यहाँ पे पेड़ वगैरह मिलेंगे 60 मीटर की हाइट के मिलेंगे, और जब गर्मियों में बारिश होती है तो ये लग्जरियंट ग्रोथ होता है क्लाइंबर्स का। क्लाइंबर्स यानी कि वही आ, लतर वाले। इसके अलावा एपीफाइट है और फर्न है और बैम्बूज है, ये सब भी जो है बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं गर्मियों में जब बारिश होती है। यहाँ पे जो कॉमन स्पेसीज यानी प्रजातियां जो पेड़ की हैं उसमें रोजवुड है, इबोनी है, शीशम बम्बू है। कुछ पेड़ जो यहाँ पे हैं उनके चौड़े पत्ते हैं ताकि ढेर सारा वो मॉइस्चर दे सकें और ज़्यादातर सनलाइट भी एब्जॉर्ब कर सकें। यहाँ पे जो आइलैंड है इंडियन ओशियन में और जो स्लोप है वेस्टर्न घाट में, western part of Maharashtra, Kerala, Tamil Nadu में, इनके पास जो है क्या है, जंगल है इन एरियाज में। एरिया जहाँ पे कि रेनफॉल एक्सपीरियंस नहीं होता है पूरे साल तक, उसको ड्राई, वहाँ ड्राई सीजन देखा गया है, तो ट्रॉपिकल मानसून डेसिडस फॉरेस्ट वगैरह में ये मिलता है। यहाँ पे दिन में होता क्या है कि ये पेड़ जो है ना, जो है छः से आठ हफ्तों तक अपना पत्ता झाड़ देते हैं ताकि मॉइस्चर को प्रिजर्व कर सकें, है ना। जैसे डेजर्ट एरियाज में होता है तो वैसे ही यहाँ पे डेसिडस फॉरेस्ट में क्या हो रहा है कि जो ड्राई पीरियड चल रहा है उसमें छः से आठ हफ्तों तक पेड़ पौधे क्या करते हैं, अपना पत्ता झाड़ देते हैं ताकि वो मॉइस्चर से प्रिवेंट कर सके। टीक है, साल है, संडलवुड है, महुआ है, ये सब जो है कि मिलता है इन 150 टू 200 सेंटीमीटर रेनफॉल वाले एरिया में। ये एरिया इंक्लूड करता है पश्चिमी तट कहाँ का, डेक्कन प्लेट्यू का, और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट किसका, डेक्कन प्लेट्यू का, और कुछ एरिया साउदर्न चाइना का। ह्यूमन एडेप्टेशन, अब ह्यूमन एडेप्टेशन यहाँ पे कैसा है, एग्रीकल्चर जो है यहाँ पे खेती बाड़ी जो है मेन ऑक्यूपेशन है, मेन धंधा है, और ज़्यादातर लोग जो है ट्रॉपिकल मानसून रीजन के यही काम करते हैं। क्रॉप वगैरह ग्रो किए जाते हैं छोटे मोटे फार्म पे, प्लेन्स पे और टेरेस्ड हिल पे, है ना, सीढ़ी नुमा जो पहाड़ होता है। जो ट्रॉपिकल एग्रीकल्चर है ये डिपेंड करता है प्राकृतिक रेनफॉल बारिश पे और ढेर सारे लेबर फोर्स पे। जो मेन फसल यहाँ पे उगाई जाती है ट्रॉपिकल मानसून रीजन में वो चावल है, गेहूं है, मेज भुट्टा है, मिलेट है, सोरगम, ग्राम, बीन, ये सब है। और बहुत सारा कैश क्रॉप भी यहाँ उगाया जाता है, शुगर कैन, कॉटन, टी और कॉफी वगैरह भी यहाँ उगाए जाते हैं। मेडिटेरेनियन रीजन है, अब ये देखो ये कैसा क्षेत्र है कि मेडिटेरेनियन रीजन को क्या कहा जाता है, बहुत ज़्यादा लार्जेस्ट स्ट्रेच है, फैला हुआ है है ना, एरिया है, और ये एरिया जो है मार्जिन्स पे मिलेगा मेडिटेरेनियन सी के, मेडिटेरेनियन सी के मार्जिन पे ही ये ज़्यादातर फैला हुआ है, इसलिए इसका नाम भी मेडिटेरेनियन रीजन है। और ये रीजन है ना, ये समानता है इसका विद द मेडिटेरेनियन रीजन जो कि लोकेटेड है वेस्टर्न मार्जिन पे। तो यहाँ पे जो एरिया है, तो जो रीजन्स है यहाँ पे उनमें सिमिलरिटीज देखी जाती हैं, जो कि वेस्टर्न मार्जिन पे कॉन्टिनेंट के मिलता है लेटीट्यूडनल बेल्ट पे। दिख रहा है सब मार्जिन पे, मार्जिन पे, मार्जिन पे, और ये भी देखो मार्जिन पे ही है। ये सब कहाँ है? मार्जिन पे है, है ना, मार्जिन पे। यहाँ भी देखो ये मार्जिन पे है, ये भी मार्जिन पे ही है। तो ये मार्जिन पे मिल रहा है मेडिटेरेनियन सी के ज़्यादातर। और ये कहाँ पे है? बेल्ट पे 30 से 45 डिग्री नॉर्थ है और साउथ लैटिट्यूड पे आपको ये देखने को मिलेगा ये क्षेत्र। देयरफॉर ये जो क्षेत्र होते हैं इनको कॉमन नेम दिया गया है Mediterranean region of the world. ठीक है, तो मेडिटेरेनियन सी के किनारे से लगे हुए हैं, इसीलिए इनको कॉमन नेम दिया गया है। और इन सारी जगहों पे क्या होता है? सिमिलरिटीज है, समानता है। जगह कौन कौन से आते हैं? यूरोप है, मार्जिन आता है साउथ पुर्तगाल का, Bulgaria, France, Greece, Italy, Romania, Serbia, Montenegro, formerly जिसको कि पहले, अब तो मोंटेनेग्रो कहते हैं, पहले युगोस्लाविया कहा जाता था, और स्पेन है। एशिया में इसराइल, लेबनान, सीरिया और जो है कि टर्की का कोस्टल पार्ट। नॉर्थ अमेरिका में coastal California around San Francisco, South America में सेंट्रल चिली, अफ्रीका में coastal area of Algeria, Morocco, Tunisia, Libya और जो है क्षेत्र आते हैं किसके, जो केप टाउन के आसपास है साउथ अफ्रीका के। ऑस्ट्रेलिया में साउथ वेस्ट एरिया जो है पर्थ के आसपास और साउथर्न ऑस्ट्रेलिया जो है एडिलेबल के, एडिलेड के पास। क्लाइमेट की बात करें तो जो मेडिटेरेनियन रीजन है ये लाई करता है ट्रॉपिकल डेजर्ट जो कि इक्वेटर के साइड में है, और कहाँ पे, और कूल टेम्परेट वेस्ट मार्जिन के साइड पे है, पोल वर्ल्ड साइड में। ये शेयर करता है, क्या शेयर करता है? समर ड्रॉट, यानी गर्मियों में सूखा पड़ता है, कंडीशन डेजर्ट की तरह हो जाता है लोअर लेटीट्यूड पे, यानी कि जो आ, कम एलिवेशन पे जगह है, और रेन हो, बारिश होती है विंटर में। तो इसीलिए यहाँ पे जो क्लाइमेट रीजन है उसको सब ट्रॉपिकल विंटर रेन जोन भी कहा जाता है, या फिर warm temperate west margin climate भी कहा जाता है, है ना। यानी गर्मियों में बिल्कुल सूखा पड़ जाएगा और जाड़े में क्या होगा, बारिश।
तापमान यहाँ पे जो रेंज करता है वो 20 से 28 डिग्री सेल्सियस रहता है। और जब बहुत ज़्यादा गर्मी के महीने आते हैं तो टेम्परेचर मैक्सिमम बस 30 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचता है। एरिया जो क्लोज है, नज़दीक है समंदर के, वहाँ पे लोअर टेम्परेचर मिलेगा और जाड़े के मौसम में जनवरी में टेम्परेचर जो है 6 से 10 डिग्री सेल्सियस मिलता है। और जो टेम्परेचर है रात का कभी-कभी वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है और इसकी वजह से जंगल वगैरह और क्षेत्र वगैरह बर्बाद भी हो जाते हैं। जंग, जंगल क्यों बर्बाद हो जाएगा? क्योंकि जो है पेड़ पौधे जो है बिल्कुल बर्बाद हो जाएँगे, वो फ्रोजन टेम्परेचर से नीचे जा रहा है ना बिलो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से। मेडिटेरेनियन वाले क्षेत्र में कंसिडरेबल यानी कि एक अच्छा खासा ईस्ट वेस्ट एक्सटेंट है, जहाँ पे क्या होता है, सी अलाउज करता, अलाउ करता है westerly, sea allows the westerly influence of winds. ये जो वेस्टर्ली जो है ना विंड्स है ना, वो प्रभाव, उनका जो प्रभाव है उसको प्रभावित करता है ताकि ये पेनिट्रेट कर पाए, यानी अंदर जा पाए deep into the Afro Asian land mass. Afro Asian land mass में क्या करे, ये अंदर जा सके, है ना। तो ये जो ईस्ट वेस्ट एक्सटेंट फैला हुआ है सी का समंदर के इधर से उधर, वही अलाउ कर रहा है। वो क्या अलाउ कर रहा है, इन विंड्स को अलाउ कर रहा है कि ये पेनिट्रेट करे कहाँ पे, अंदर एफ्रो एशियन लैंड मास में। और इसकी वजह से लोकल कंडीशन जो है कोस्ट लाइन का इंटेंडेड होता है। बहुत सारे जो है लोकल वेरिएशन आपको हवाओं में देखने को मिलेंगे, प्रोड्यूस होते हैं इसकी वजह से। और जो वेस्टर्लाइज है और जो टेम्परेट साइक्लोन है, ये ट्रेवल करते हैं पश्चिम से पूरब की तरफ और ये बारिश लेके आते हैं इन डिक्रीजिंग ऑर्डर, है ना, मतलब ज्यादा, बहुत ज्यादा फिर कम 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 डिक्रीजिंग ऑर्डर में। इन एडिशन इसके अलावा जो कोल्ड पोलर विंड वगैरह हैं जाड़े के अंदर, वो क्या करती हैं, सर्कुलेशन ऑफ डिप्रेशन जैसे कि मिस्त्रल लेके आती हैं, कहाँ पे, रोन वैली के अंदर, मिस्त्रल वही ठंडा, और बोरा में साउदर्न एड्रियाटिक सी रीजन में। ये क्या करती हैं, ढेर सारा डिवास्टेशन बर्बादी लेके आती हैं, बिल्कुल सूखी और ठंडी विंड्स होती हैं। साउदर्न विंड्स जैसे कि सिरोको है नॉर्थ अफ्रीका में, ये हॉट और ड्राई होती है और ये विंड को खामसिन कहा जाता है इजिप्ट के अंदर, है ना। सिरोको जो नॉर्थ अफ्रीका में है हॉट और ड्राई, तो इन्हीं को क्या कहा जाता है, खामसिन इजिप्ट में। ये भी जो है कि एक अच्छा खासा बर्बाद करती हैं ये क्रॉप्स वगैरह को। और ये जो मौसम का यहाँ पे पैटर्न है ना, ऑकर करता है केप टाउन में, अफ्रीका में, कैलिफोर्निया में, ओरेगन जो कि यूएसए में है, और सेंट्रल चाइल्ड में। तो यहाँ पे बर्बादी लेके आते हैं। यहाँ पे मौसम देख ही रहे हो कि ड्रास्टिकली बिल्कुल चेंज हो रहा है, हवाओं की वजह से परिवर्तित हो रहा है, है ना। साइक्लोन्स भी आ रहे हैं और बारिश वगैरह भी उसी की वजह से हो रहा है।
बारिश क्या है कि रेनफॉल यहाँ पे मेडिटेरेनियन रीजन में एक्सपीरियंस किया जाता है ज़्यादातर विंटर के में ही। गर्मियों में बारिश नहीं होती, गर्मियों में तो बताया ही कि ड्रॉट आ जाता है, ड्रॉट मतलब सूखा पड़ जाता है। जो एनुअल रेंज है एवरेज रेनफॉल का वो 35 सेंटीमीटर से 75 सेंटीमीटर रह जाता है। रेनफॉल जो है पोल वर्ल्ड साइड में ज़्यादा होती है और जो प्रभाव है मॉडरेट रेनफॉल का इसको मार्क किया गया है, मतलब बहुत ज़्यादा ना कम, ना ज़्यादा ना कम। और ये जो खुशनुमा प्लेजेंट क्लाइमेट है और यहाँ पे क्या है ब्राइट सनी वेदर्स हैं, यानी कि सूरज दिखाई देता है, बिल्कुल साफ सुथरा दिन होता है। स्पेशली कब होता है, विंटर में होता है। और ये टूरिस्ट वगैरह यहाँ पे बहुत आकर्षित होते हैं, है ना, यहाँ पे घूमने फिरने के लिए आते हैं। सीजन की बात करें तो जो डेसिडस टाइप ऑफ वेजिटेशन है यहाँ पे, और यहाँ पे ढेर सारे फ्लावरिंग प्लांट इंडिकेट करते हैं कि यहाँ पे चार मौसम मिलता है, विंटर है, स्प्रिंग है, समर है और ऑटम है। ठीक है, चार सीजन मिल रहे हैं। मेडिटेरेनियन क्लाइमेट को डिफाइन किया गया है कि जो सीजन है ये वेल डिफाइंड है, है ना। मेडिटेरेनियन क्लाइमेट जो है वेल डिफाइंड है, तो यहाँ के मौसम भी कैसे हैं वो भी वेल डिफाइंड है। यहाँ पे बहुत ही यूनिक क्वालिटी मिलती है विंटर में, विंटर रेन की, जो कि अलाउ करती है पेड़ पौधों की, पौधों को कि वो एडजस्ट कर सकें अपना ग्रोथ वगैरह मौसम के साथ। अब कैसे करते हैं कि तो स्प्रिंग सीजन में जो प्लांट होता है या फ्लावर होता है उनके पत्ते वगैरह बिल्कुल झड़ जाते हैं, है ना, और ये फिर रिदमिक ऑर्डर में चलता है। प्राकृतिक वनस्पति की बात करें तो यहाँ पे जो वनस्पति है ये डेसिडस टाइप है। डेसिडस टाइप ऑफ फॉरेस्ट हम लोगों ने देखा था कि वो जो कि छह से आठ हफ्तों के लिए क्या करते हैं, अपने पत्ते वगैरह झाड़ देते हैं। ये एडेप्टेड है ताकि ये विथस्टैंड कर सके, रह सके, खड़े रह सके लंबे समय तक गर्मियों में भी जब सूखा पड़ता है। तो ट्रीज वगैरह यहाँ पे जो है इनके लंबे लंबे जो है जड़ होते हैं और मोटे मोटे छिलके होते हैं ताकि मॉइस्चर वगैरह से ये अपना अपना रिटेन कर सकें, मतलब कि बर्बाद ना हो इनका मॉइस्चर वगैरह जो है ना, बनाए रख सकें। तो छोटे छोटे स्टेचर मॉइस्चर रिटेंटिव ट्रीज वगैरह भी यहाँ पे मिलते हैं वो सिट्रस फ्रूट के। कंडीशन यहाँ पे जो है फेवरेबल है, अनुकूल है वनस्पति के लिए, है ना। हायर इंटेंसिटी ऑफ लाइट, ढेर सारी लाइट जिनको चाहिए, मॉडरेट अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन चाहिए जिनको, और लॉन्गर ग्रोइंग सीजन। और यहाँ पे जो डोमिनेंट ट्रीज हैं, मेनली जो ट्रीज वगैरह हैं यहाँ पे जो पाए जाते हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे कि यूरोप में मिलेगा आपको oak, laurel, cork, oleander, beech और ऐश मिलेगा। और ये सारे के सारे एवरग्रीन ट्रीज होते हैं। ओलिव जो है ना मोस्ट कॉमन ट्री है, यूकेलिप्टस इंट्रोड्यूस हुआ है ऑस्ट्रेलिया से और कॉमनली यहाँ पे पाया जाता है। यूरोप में ज़्यादातर जो प्राकृतिक वनस्पति है उसको रिप्लेस कर दिया गया है। प्लांट कैसे उगाए गए हैं वहाँ पे, जैसे कि ऑरेंज है, लेमन है और लॉरेल वगैरह उगा के, है ना, उसको रिप्लेस कर दिया गया है कल्टीवेट करके प्लांट।
प्राकृतिक से। तो यहाँ पे जो नॉर्थ अमेरिकन मेडिटेरेनियन रीजन है ये अभी भी रिच है किसके अंदर, फ्लोरा में, फल फूल में। यहाँ पे ज़्यादातर जो आ, आपका डोमिनेंट है आ, जो प्रजातियाँ हैं वो है चेस्टनट, मेपल और हेमलॉक। और ये जो जंगल है कैलिफोर्निया के वो फेमस है रेडवुड ट्रीज के लिए। और बहुत सारा जो है अंडर ग्रोथ प्लांट वगैरह यहाँ पे मिलता है, जैसे कि ब्लूबेल वगैरह है। जब आप पोलर रीजन वगैरह की तरफ जाओगे और हाईलैंड की तरफ जाओगे तो कैनिफोरस एवरग्रीन ट्रीज आपको मिलेगा, है ना, कॉनिफेरस, सेडार मिलेगा, पाइन मिलेगा, फेर मिलेगा, साइप्रेस मिलेगा और कॉमन वैरायटीज इनकी मिलेंगी वहाँ पे। जब आप कहाँ जाओगे, जब आप पोलर रीजन की तरफ जाओगे और हाईलैंड की तरफ जाओगे। यहाँ पे जो मौसम है, मौसम की स्थिति है मेडिटेरेनियन रीजन में, वो बहुत ज़्यादा अनुकूल है। किसके लिए फेवर करती है, झाड़ियों वगैरह के पैदा होने के लिए, घास वगैरह पैदा होती है आउटर एज में, जंगल के आउटर इलाके में। ज़्यादातर जो झाड़ियाँ वगैरह होती हैं वो मीठी खुशबू वाली होती हैं और फैली हुई हैं पूरा क्लम्स में, है ना। और जो यहाँ पे प्रजातियाँ मिल रही हैं झाड़ियों की वो लेवेंडर है, रोजमेरी है, माइट्रल है और लॉरेल है। इंसानों का एडप्टेशन कैसा है, तो यहाँ पे वार्म है, ब्राइट समर और कूल जो है विंटर मिलता है और मॉइस्ट विंटर मिलता है क्योंकि बारिश होती है ना वो जाड़े में। तो यहाँ पे बहुत सारे वैरायटी ऑफ क्रॉप वगैरह जो है उगाए जाते हैं मेडिटेरेनियन में। और ये रीजन पर्टिकुलरली फेमस होता है ऑर्किड के फार्मिंग के लिए। और यहाँ पे ढेर सारे साइट्रस फ्रूट वगैरह जैसे खट्टे फल यानी ऑरेंज है, लाइम है, लेमन है, ग्रेप फ्रूट वगैरह उगाए जाते हैं। इनफैक्ट ये जो मेडिटेरेनियन रीजन है यहाँ पे सत्तर परसेंट जो है वर्ल्ड का जो खट्टा फल है वो एक्सपोर्ट किया जाता है। इसके अलावा साइट्रस फ्रूट के अलावा कुछ दूसरे फ्रूट वगैरह भी हैं यहाँ पे, जैसे ओलिव है, ग्रेप है, वॉलनट है, हेजल नट है और डायमंड है। अच्छा, जो यहाँ पे क्रॉप वगैरह है मेडिटेरेनियन रीजन में वो कौन कौन से हैं, वीट है, बार्ले है, राइस है, कॉटन और बात करते हैं आप टेम्परेट ग्रासलैंड की, तो जो कॉन्टिनेंटल है या steppe prairie type of climatic region है वो प्रभावित होता है सर्कुलेशन की वजह से वेस्टर्ली विंड बेल्ट के, ज़्यादातर यानी कि पूरे साल for most of the year, है ना, वेस्टर्ली विंड बेल्ट की वजह से ये प्रभावित होता है। ये इलाका कौन सा है, इसका जो लोकेशन है, इस लोकेशन में जो टेम्परेट ग्रासलैंड है ऑक्यूपाई करता है इंटीरियर, कॉन्टिनेंट का इंटीरियर मिड लैटिट्यूड जोन, दिख रहा हो, ये प्रेरीज है, स्टेपीज है, दिख रहा है। तो ये इंटीरियर को ऑक्यूपाई करता है 40 से लेके 55 डिग्री नॉर्थ और साउथ में। ये जो ग्रासलैंड है ऑक्यूपाई करता है बहुत बड़ा एरिया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साथ में ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन जो है वो फैला हुआ है। और साउदर्न हेमिस्फीयर में ग्रासलैंड जो है कि एक स्मॉल एक्सटेंट तक, ये ग्रासलैंड जो है स्मॉल एक्सटेंट तक फैला हुआ है, कम फैला है।
एरिया कौन कौन से हैं? तो यूरोप का एक नैरो बेल्ट लाई करता है इस ग्रासलैंड वाले में, क्षेत्र में, ब्लैक सी और कैस्पियन सी के पास वाला, और एक स्मॉल एरिया हंगेरियन प्लेन का जिसको पुस्ताज कहते हैं। तो ये एरिया फॉल करता है इस तरह के जो है क्लाइमेट में। इसके बाद है मंचूरियन प्लेन है, नॉर्थ वेस्ट चाइना है और वेस्टर्न साइबेरिया है। इसके अलावा नॉर्थ अमेरिका में यूएसए का पार्ट है, कनाडा है, और जो कि सिचुएटेड है किसके बीच में, ग्रेट लेक और रॉकीज के बीच में है, उसको प्रेरीज कहते हैं। साउथ अमेरिका में इन पार्ट ऑफ अर्जेंटीना और यूरुग्वे जिसको कि पैम्पास कहते हैं, साउथ अफ्रीका में ग्रासलैंड वगैरह सिचुएटेड है कहाँ पे, प्लेटियो पे, जो कि लीवार्ड साइड में है ड्रैकनबर्ग माउंटेन के, जिसको कि वेल्ड्स कहते हैं। और ऑस्ट्रेलिया में ये जो ग्रासलैंड है इसको क्या कहा जाता है, डाउन्स कहा जाता है इन मर्रे डार्लिंग बेसिन, क्या नाम है। यहाँ पे जो तापमान मिलता है आपको वो पंद्रह से बीस, पंद्रह से पच्चीस डिग्री सेल्सियस का तापमान मिल रहा है, यानी कि ज़्यादा वेरिएशन है, है ना। और ये प्रभावित होता है बहुत सारे फैक्टर की वजह से। जब यहाँ पे सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो मैक्सिमम टेम्परेचर दिन का कितना चला जाता है, थर्टी डिग्री सेल्सियस। और एक आदमी यहाँ पे अंतर कर सकता है यहाँ के टेम्परेचर के पैटर्न में कूल टेम्परेट कॉन्टिनेंटल का कूल टेम्परेट ओशियनिक वाले से, बिल्कुल आराम से कॉन्ट्रास्ट कर सकते हो, यानी कि आप अंतर कर सकते हो। या फिर कैलगरी जो कि कनाडा में है विथ ओसाका इन जापान, है ना, जैसे कि कैलगरी जो कि कनाडा में है और ओसाका जो कि जापान में है, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो अंतर तापमान के बीच में। अब जैसे यहाँ पे दिखाया भी है कि टेम्परेचर जो है हॉटेस्ट मंथ यानी कैलगरी का जुलाई में कितना है, सोलह दशमलव चार। टेम्परेचर हॉटेस्ट मंथ ओसाका का कितना है, सत्ताईस दशमलव छः। और टेम्परेचर कोल्डेस्ट मंथ कैलगरी का कितना है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस। और वही टेम्परेचर कोल्डेस्ट मंथ ओसाका का जापान में कितना है, फोर पॉइंट फोर डिग्री सेल्सियस। तो आप देख सकते हो कि ये अंतर बिल्कुल कंसिडरेबल है। और यहाँ पे जो है कि it is not the annual range या फिर डायर्नल रेंज होता है जो कि मैटर करता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो वैरायटी वेदर की है वो किसकी वजह से है, टेम्परेट लैटिट्यूड की वजह से। ये रेयरली हैपन होता है कभी-कभी ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जोन में। ऊपर की एग्जांपल से हम लोग ये देख सकते हैं कि विंटर में टेम्परेचर जो होता है कॉन्टिनेंटल रीजन का वो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जा रहा है कॉन्टिनेंटल या ओशनिक रीजन का। और जो कॉन्टिनेंटल या ओशनिक रीजन है वहाँ पे सनशाइन समर में जो है कुछ ही घंटों के लिए होता है, और इसीलिए यहाँ पे एनुअल रेंज टेम्परेचर का 18 से 26 डिग्री सेल्सियस तक रह जाता है, जैसा कि इन केस ऑफ कैलगरी में हम लोगों ने देखा था। और पश्चिम की बात करें तो साउदर्न एरिया, साउदर्न हेमिस्फीयर में जो विंटर है यानी जो जाड़े का मौसम है वो कम सीवियर होता है, और यहाँ पे मॉडरेटिंग इफेक्ट होता है किसकी वजह से, ओशियन की वजह से। तो विंटर बहुत ज़्यादा सीवियर कोल्ड नहीं होते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या है, समंदर की वजह से मॉडरेट क्लाइमेट रहता है। बारिश पे तो देयर आर वेरिएशन, यहाँ पे वेरिएशन है, अलग अलग तरह की बारिश है, प्रभावित होती है जो किसकी वजह से, वेस्टर्ली विंड की वजह से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, और ओशियन करंट और मैरीटाइम की इन्फ्लुएंस करता है, यहाँ पे प्रभावित करता है, और जो कि बहुत बड़ा रोल प्ले करता है साउदर्न हेमिस्फीयर में भी, है ना, कि ये जो हवाएँ हैं। देयर आर ग्रेट वेरिएशन, बहुत ज़्यादा वेरिएशन आपको बहुत अंतर देखने को मिलेगा रेनफॉल में। और ये जो है विविधता आपको लो जैसे 20 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर तक दिखेगी। और जो रेनफॉल है यहाँ पे कन्वेक्शनल टाइप है, कन्वेक्शनल वही जो पहाड़ों से लग के होता है, और साथ में जो है लाइटनिंग और थंडर भी मिलेगा। कैलगरी रीजन में कनाडा में वहाँ पे जनवरी में टेम्परेचर कितनी जा रही थी, माइनस दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जा रहा था। तो रेन जो है ना मेल्टिंग स्नो के साथ एक्सपीरियंस किया जाता है विंटर में। नॉर्थ अमेरिका में लोकल विंड जैसे कि चिनूक है, ये सब सडन इंक्रीज लेके आते हैं टेम्परेचर में कुछ दिनों तक के लिए। मतलब चिनूक क्या करेगा, लोकल विंड चिनूक क्या करेगा, टेम्परेचर सडनली इंक्रीज कर देगा कुछ वक्त के लिए, और स्नो कवर वगैरह जो है वो क्या होने लगेगा, मेल्ट होने लगेगा। प्रकृति वनस्पति की बात करें तो यहाँ पे कम रेनफॉल है, तो यहाँ पे कोर्स और टाल ग्रास वगैरह यहाँ पे उगती है, है ना। और यहाँ पे जो कैरेक्टरिस्टिक है वेजिटेशन है वनस्पति का कॉन्टिनेंटल का, वो कैसा है, स्टेप क्लाइमेट टाइप है, है ना। यहाँ पे कैसा है कि सॉफ्ट ग्रास उग रही है और शॉर्ट और सॉफ्ट ग्रास उग रही है, है ना। और ये जो है कैरेक्टरिस्टिक वेजिटेशन है, यानी कि ये विशेषता है वनस्पति की, किसके, कॉन्टिनेंटल स्टेप क्लाइमेट टाइप के। जो टेम्परेट ग्रासलैंड है यार स्टेपीज हैं, ये बिल्कुल अलग होते हैं ट्रॉपिकल सवाना से इन सेंस, क्योंकि ट्रॉपिकल सवाना में भी हमने देखा था ना तीन से छः फीट की ग्रास हो रही थी। तो ये प्रैक्टिकली कैसे होते हैं, ट्री लेस होते हैं, और जो ग्रासेस होती हैं ना वो बहुत छोटी हाइट की होती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे स्कैंटी मतलब बहुत कम रेनफॉल होता है और लंबे समय तक जो है ड्रॉट वगैरह रहता है, और जाड़ा भी जो है जो है बहुत खतरनाक होता है, सीवियर विंटर देख सकते हो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस। जो हर्बीवोरस एनिमल है, जो घास फूस पे रहते हैं, वो फीड करते हैं घास पे, वो जो यहाँ पे ला, लार्ज नंबर में पाए जाते हैं, है ना। और जो कॉमन हर्बीवोरस है उसमें नॉर्थ अमेरिकन के प्रेरी हैं, है ना, बाइसन इंक्लूड करता है बाइसन नॉर्थ अमेरिकन प्रेरी में। दूसरे जो जानवर हैं वो कौन है, एंटीलोप है, वाइल्ड एसेज हैं और जो है घोड़े हैं। कंगारू भी यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ग्रासलैंड में मिलेगा, और जो कार्निवोरस में है उसमें रोडेंट और रेप्टाइल मिलेंगे कार्निवोरस में। ह्यूमन का एडेप्टेशन देखो तो जो टेम्परेट ग्रासलैंड है इसको कहा जाता है ग्रेनरीज दुनिया का। ये आइडियल होता है किसके लिए, बहुत ज़्यादा वीट कल्टीवेशन के लिए, और यहाँ पे प्रोड्यूस होता है बहुत ज़्यादा quantity of wheat per capita among the world वीट ग्रोइंग नेशन है ना, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे जो है इरिगेशन अवेलेबल है और कॉटन और मेज भी यहाँ पे उगाई जाती है। इसके बाद है टागा रीजन। ये कौन सा रीजन है भाई? ये टागा रीजन को कूल टेम्परेट कॉन्टिनेंटल टाइप या साइबेरियन टाइप ऑफ रीजन भी कहा जाता है। ये रीजन लाई करता है 55 से 70 डिग्री सेल्सियस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। पोल की तरफ ये मर्ज हो जाता है आर्कटिक टुंड्रा ऑफ कनाडा से और यूरेशिया से around the Arctic circle, Arctic circle के आसपास चारों तरफ। स्ट्रॉन्ग ओशियनिक इन्फ्लुएंस है यहाँ पे, है ना, समंदर के किनारे है तो बहुत ज़्यादा समंदर प्रभावित करेगा। तो यहाँ पे विंटर और आ, तो यहाँ पे जो है कि सेवेरिटी मिलती है विंटर में, मतलब बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ेगी और कॉनिफेरस फॉरेस्ट वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। माउंटेन्स वगैरह के ऊपर, अपलैंड पे, साउदर्न चाइल्ड में, न्यूजीलैंड में, तस्मानिया में और साउथ ईस्ट ऑस्ट्रेलिया में। कौन कौन से जगह इसके अंदर में आते हैं? यूरोप का Finland, northern part of Russia, Sweden और नॉर्वे का कुछ हिस्सा आएगा। नॉर्थ अमेरिका में साउदर्न कनाडा और अलास्का आएगा, और साउदर्न अलास्का। एशिया में नॉर्दर्न साइबेरिया और साइक्लिन आइलैंड आएगा। क्लाइमेट की बात करें तो ये जो साइबेरियन तरह का ये जो जलवायु है या महसूस किया जाता है, एक्सपीरियंस किया जाता है सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे नैरोनेस है, कहाँ पे? साउदर्न कॉन्टिनेंट में हाई एल्टीट्यूड पे, तो इसीलिए ये कहाँ खाली महसूस होगा? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में महसूस किया जाता है, एक्सपीरियंस किया जाता है, अनुभव किया जाता है। टेम्परेचर यहाँ पे कैसा है कि आ, मार्क किया गया है कि बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है लंबे समय तक, और जो समर है वो लास्ट करता है बस तीन चार महीनों के लिए। भारी जो है स्नोफॉल होता है विंटर के समय में, फ्रॉस्ट वगैरह आ जाता है अगस्त में, सितंबर में, लेक वगैरह पॉन्ड वगैरह सब जम जाते हैं। बारिश यहाँ पे 25 से 100 सेंटीमीटर तक होती है और बिल्कुल अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट है पूरे साल तक, और मैक्सिमम होती है गर्मियों के मैक्स मौसम में। विंटर में जो प्रेसिपिटेशन है वो स्नो के फॉर्म में होता है और मीन टेम्परेचर यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे चला जाएगा, या मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे। और जो ठंडा पोलर एंटी साइक्लोन आएगा जिसका नाम ब्लिजार्ड है, कनाडा और बुरांस में आता है यूरोप के, और एशिया में वो ब्लो करता है वास्ट मासेस को, स्नो अपने साथ ब्लो करके ले जाता है और उसको बड़े से एरिया पे बिल्कुल बिखेरता है। ये जो हवाएँ चलती हैं, साइक्लोन चलता है तो बर्फ बिखेरता है ये साइक्लोन। यहाँ पे वनस्पति की बात करें तो साइबेरियन ट्राइब में आपको एवरग्रीन कॉनिफेरस फॉरेस्ट मिलेगा। और ये जो जंगल होते हैं ना, ये फॉरेस्ट, ये कंटिन्यूअस आपको मिलेंगे नॉर्थ अमेरिका बेल्ट पे, यूरोप पे और एशिया पे। और ये जो कॉनिफेरस फॉरेस्ट है ना, यूरेशिया और नॉर्थ अमेरिका का, ये सबसे ज़्यादा रिचेस्ट सोर्स है सॉफ्टवुड का, जिसको इस्तेमाल किया जाता है फर्नीचर वगैरह बनाने में, कंस्ट्रक्शन करने में, पेपर वगैरह पल्प इंडस्ट्री में। और जो बड़े मेजर जो है कि कॉनिफोरेस्ट फॉरेस्ट है, उसमें मेजर ट्रीज कौन कौन से हैं?
पाइन है, फर है, स्प्रूस है, सेडार है और हेमलॉक है। अब ह्यूमन एडेप्टेशन की बात करो तो जो टाइगर रीजन है ये बहुत कम पॉपुलेटेड है। स्पार्सली का मतलब होता है ना, कम नहीं होता है, स्पार्सली का मतलब जगह जगह पे बस लोग बसे हुए हैं, मतलब थोड़े से यहाँ है, थोड़े से बहुत दूर है, कम पॉपुलेटेड है। यहाँ पे फार्मिंग जो है कि कंस्टिट्यूट नहीं करता है इकोनॉमिक एक्टिविटी, क्योंकि ज़मीन जो है पूरा बर्फ से ढकी हुई है लंबे समय तक जाड़े के मौसम में। तो जो शेल्टर्ड वैली वगैरह जो है वहाँ पे ज़मीन थोड़ी बहुत है, बॉर्डर जो कि स्टेपीज वगैरह है, तो वहाँ पे ये लोग कुछ उगा पाते हैं, जैसे कि बार्ले है, ओट है, रायर है और वो पोटैटो और बीटरूट वगैरह उगा पाते हैं। इसके बाद है tundra region. Tundra type of climate को आर्कटिक या पोलर क्लाइमेट भी कहते हैं। टुंड्रा का नाम पड़ा है उसके वनस्पति के द्वारा। तो यहाँ पे जो वर्ड टुंड्रा का मतलब होता है, जो कि रशियन वर्ड से लिया गया है, इसका मतलब होता है ट्रीलेस प्लेन, यानी यहाँ पे पेड़ पौधे नहीं मिलेंगे। इसका लोकेशन कितना है, रफली 65 डिग्री के बाद नॉर्थ में है, नॉर्दर्न साइड में है ना, टाइगर रीजन के। अच्छा, यूरोप में Greenland, Iceland, northern Scandinavia, Scandinavia, North America में नॉर्दर्न कनाडा, अलास्का, एशिया में साइबेरिया। तो ये सारी जगह जो है कि इस रीजन के अंदर आती है, इस क्षेत्र के अंदर। यहाँ पे जो क्लाइमेट है ना, मेनली नॉर्थ जो है, वहाँ पे आर्कटिक सर्कल में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लाइमेट जो है लंबे समय तक बिल्कुल ठंडा ही पड़ता है और ब्राइट समर्स होते हैं, बहुत छोटे वक्त के लिए गर्मी पड़ती है। यहाँ पे जो टेम्परेचर मार्क किया गया है, टेम्परेचर चिन्हित किया गया है कि कंटिन्यूअस जो है डार्कनेस रहता है। नॉर्थ पोल पे छः महीने जो है बिना दिन के रहता है जाड़ा, और ये रीजन पे एनुअल रेंज रेंज जो है टेम्परेचर का जो है लो ही रहता है पूरे साल। और ऐसा इसलिए है क्योंकि टेम्परेचर यहाँ पे जो है लो रहता है, क्योंकि सन जो है ना बहुत लो रहता है, हॉरिजॉन के लगभग में रहता है स्काई में, और मच ऑफ द वार्मथ वगैरह जो है ना उसका फेंट कर जाता है, है ना। सूरज बहुत कैसा रहता है, बिल्कुल स्लैंटिंग रेस पड़ती हैं, तो इसकी वजह से जो है तो रिफ्लेक्ट हो जाता है ग्राउंड स्नो से या यूज्ड अप हो जाता है मेल्टिंग ऑफ आइस में, तो गर्मी का कोई असर पड़ता ही नहीं है। बहुत सारी गर्मी पड़ती है तो बर्फ वगैरह गलने में वो गर्मी इस्तेमाल हो जाती है। टेरेस्ट्रियल तो है नहीं, लैंड सरफेस तो है नहीं कि जो एब्जॉर्ब करेगा रेडिएट करेगा, बल्कि यहाँ पे क्या है, बर्फ है तो हीट मिली तो क्या कर लिया, कन्वर्ट कर लिया खुद को पानी में। टेम्परेचर जो है वार्मेस्ट जो होता है वो कितना है, आ, कभी कभी आ, जो है जाता है जून में सेल्डम कभी कभी, तो वो राइज करता है टेन डिग्री सेल्सियस तक। और मिड विंटर की बात करो तो जाड़े के बीच में टेम्परेचर कितना रहता है, minus thirty seven degree Celsius.
रेनफॉल की बात करें तो यहाँ पे इवेपोरेशन कम होता है, लो रेट ऑफ इवेपोरेशन है, भाई गर्मी है ही नहीं तो इवेपोरेशन कहाँ से होगा, और मॉइस्चर वगैरह एयर में कम है तो कोई कन्वेक्शनल रेनफॉल वगैरह नहीं होता है, और ये साइक्लोनिक होता है in form. Most of the rain जो है कि वो बारिश में जो है गर्मी में होती है। जो तटीय इलाका है वहाँ पे साइक्लोन वगैरह आते हैं और ज़्यादातर जो है रेन वगैरह कहाँ होता है फिर वहाँ पे विंटर में होता है। और यहाँ पे नॉर्मल लिमिट जो है एक्सीड करती नहीं है, नॉर्मल लिमिट ऑफ बारह इंचेस का रहता है बस लिमिट। विंटर में जो प्रेसिपिटेशन होता है वो स्नो के फॉर्म में होता है और ये मेल्ट भी नहीं करता है। स्नो के फॉर्म में प्रेसिपिटेशन हो रहा है और प्रेसिपिटेशन में जो स्नो है वो मेल्ट नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा ठंड है। नेचुरल वेजिटेशन की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा हार्श क्लाइमेटिक कंडीशन देखने को मिलेगा। कुछ ही पेड़ पौधे यहाँ पे सर्वाइव कर पाते हैं, कोई पेड़ पौधे यहाँ पे आपको जल्दी देखने को नहीं मिलेगा। बहुत ही शॉर्ट ग्रोइंग सीजन होता है यहाँ पे तीन महीने का, जब टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस के करीब पहुँचता है गर्मी के दिनों में। और ज़्यादातर कॉमन नेचुरल वेजिटेशन में क्या है, मॉसेज है, लीचन और सेजेस हैं, और कुछ हार्ड ही ग्रासेस वगैरह भी यहाँ पे होते हैं जो अनुकूल होते हैं, कोस्टल लो लैंड में पाए जाते हैं, तटीय इलाके में जो लो लैंड है। इंसान का एडेप्टेशन तो परमानेंटली पूरा टुंड्रा रीजन कवर होता है किससे, बर्फ से, तो कल्टीवेशन वगैरह तो नामुमकिन है। तो इनहेबिटेड जो यहाँ पे लोग हैं वो सेमी नोमेडिक होते हैं, मतलब आते और जाते रहते हैं, परमानेंटली नहीं रहते। अलास्का में, ग्रीनलैंड में और नॉर्दर्न कनाडा में ये सेमी नोमेडिक पीपल को एस्किमोस कहा जाता है। ये हंटर हैं, फिशरमैन हैं, गैदरर हैं। ये लोग अपना खाना पीना लेते हैं किससे, मछली से, सील से, वॉलरस से और पोलर बियर से। ये हंट करते हैं रेनडियर को और दूसरे तरह के जानवरों को दूध के लिए, मीट के लिए और फैट के लिए, स्किन बोन के लिए। और ये क्या करते हैं, रियर करते हैं फर बेयरिंग एनिमल्स वगैरह को भी कॉमर्शियल स्केल पे, यानी ऐसे जानवर जिनके ऊपर फर उगते हैं जिससे कि कपड़े वगैरह बनाए जा सके, स्वेटर वगैरह। हाउएवर साउदर्न पार्ट में टुंड्रा रीजन के एक नई वैरायटी ऑफ वीट वगैरह है जो कि शॉर्ट मैच्योरिंग पीरियड के साथ कल्टीवेट की जाती है, यानी कि आ, कम वक्त में वो कल्टीवेट हो जाती है।